वीडियो को शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
नमस्कार दोस्तों, Engineer Bharat में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज हम बात करने वाले हैं कि आपको half H P के वाटर pump को चलाने के लिए कितने सोलर पैनल की आवश्यकता होगी। ऐसी बहुत सी जगह होती है जहां पर पानी तो मिल जाता है लेकिन बिजली ना होने के कारण उस पानी का हम इस्तेमाल नहीं कर पाते। तो ऐसी जगह में वाटर pump का इस्तेमाल करके आप उस पानी को इस्तेमाल में ले सकते हैं। लेकिन वाटर pump को चलाने के लिए हमें बिजली की आवश्यकता होती है जो कि कई इलाकों में उपलब्ध नहीं होती, इसीलिए वहाँ पर सोलर पैनल का इस्तेमाल करके वाटर pump को बड़ी ही आसानी से चलाया जा सकता है। लेकिन बहुत से लोगों को नहीं पता कि उन्हें half H P की मोटर या एक H P की मोटर को चलाने के लिए कितने सोलर पैनल की आवश्यकता होगी, इसीलिए वो इसे खरीद भी नहीं पाते। तो आज इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में बताने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि H P की मोटर कितने वाट लोड लेती है, क्योंकि जो हमारे पैनल होते हैं उसकी आउटपुट हमें वाट में ही मिलेगी। तो इसीलिए हमें सबसे पहले पता होना चाहिए कि half H P की जो मोटर है वो कितने वाट की होती है। तो इसके लिए आपको बहुत ही आसान सा तरीका बता देता हूँ। आपको सिंपली गूगल में सर्च करना है H P two kilo watt, आपके सामने ऐसा फॉर्म आ जाएगा। यहाँ पर आप जितने भी H P भरोगे आपको उसके सामने उसके वाट दिखाई देंगे। अगर एक H P की मोटर है तो वो करीब साढ़े सात सौ what power लेगी चलने के लिए। और हम यहाँ पे आज बात करने वाले हैं half H P. तो half H P के लिए आपको भरना है जीरो पॉइंट फाइव। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे करीब तीन सौ सत्तर वोट की जो सप्लाई है वो हमें चाहिए होगी। वाटर pump को चलाने के लिए हमें तीन सौ सत्तर वोट मिनिमम चाहिए, लेकिन इसमें कुछ पावर लॉस भी होता है, इसलिए हम उसे बीस परसेंट के करीब मान लेते हैं। तो बीस परसेंट पावर लॉस मानेंगे तो हमें यहाँ पे एक्स्ट्रा जो चौहत्तर वोट है वो चाहिए होंगे। तो टोटल जो हमें पावर चाहिए वो चार सौ चौवालीस वोट हो गए। तो इतने वोट के पैनल नहीं होते हैं, तो इसके लिए आपको ढाई सौ वोट के दो पैनल लेने होंगे। अगर आपके पैनल की जो इफिशियंसी है बहुत अच्छी है तभी ये अच्छे से उसके ऊपर काम करेंगे। लेकिन एक बात का आपको ध्यान रखना होगा कि ये दिन के सिर्फ पाँच घंटे तक ही काम करेगा, क्योंकि जो मैक्सिमम जो सनलाइट होती है वो पाँच घंटे तक ही मिलती है। तो अगर आपको शाम के समय भी ये वाटर pump चलाना है तो इसके लिए आपको बैटरी बैकअप की ज़रूरत पड़ेगी। ये मान लीजिए आपको कंप्लीट ऑफ ग्रिड सिस्टम ही लेना पड़ेगा, जिससे कि आप अपने वाटर pump को किसी भी समय चला सकते हैं। लेकिन इसके लिए आपको पाँच सौ वोट का ऑफ ग्रिड सिस्टम नहीं लगवाना होगा, इसके लिए आपको ज़्यादा का लगवाना होगा, क्योंकि जब आपका वाटर pump चलेगा उस समय बैटरी को भी चार्ज करना पड़ेगा, इसलिए आपको एक्स्ट्रा पावर की जरूरत पड़ेगी। पाँच सौ वोट हम हमारे वाटर pump के लोड को मान लेते हैं। इसके अलावा अगर आप ऑफ ग्रिड में solar इन्वर्टर लगाते हैं और उसके ऊपर अगर आप दो सौ ए एच की बैटरी लगाते हैं, जिसके लिए मिनिमम हमें बीस एम्पियर जो करंट है वो चाहिएगा उसे चार्ज करने के लिए, तो हमारा जो सौ वोट का पैनल होता है वो अप्रोक्स पाँच एम्पियर हमें देता है। तो इसके लिए आपको चार पैनल लगाने पड़ेंगे जो कि आपको बीस एम्पियर का करंट दे देंगे। तो यहाँ पे पाँच सौ वोट हमारे वाटर pump का लोड है और चार सौ वोट हमें बैटरी को चार्ज करने के लिए चाहिए। तो ऑलमोस्ट आपको नौ सौ वोट जो पावर वो चाहिएगी। तो यहाँ पे आपको ढाई सौ वोट के चार पैनल लगाने पड़ेंगे, जिससे कि आपको हज़ार वोट पावर मिलेगी। लेकिन इसे आपको कंप्लीट हज़ार वोट की नहीं मिलती है, इसे आपको कम की मिलेगी। तो आपका काम है वो हज़ार वोट में चल जाएगा। तो इसके लिए आपको हज़ार वोट का एक ऑफ ग्रिड सिस्टम लगवाना होगा, जिससे कि आप किसी भी समय वाटर pump को चला सकते हैं। बस आपकी जो Battery है वो चार्ज होनी चाहिए। अगर आप Battery के ऊपर भी ज़्यादा देर तक चलाना चाहते हैं तो आपकी जो Battery के ए एच है, जो कि मैंने पहले वाली वीडियो में इसके बारे में पूरा कम्प्लीटली डिटेल से बताया था, आप वो ज़रूर देखिए। उससे आपको पता चल जाएगा कि आपको कितनी बड़ी Battery की आवश्यकता होगी और उसके ऊपर और कितने पैनल आपको लगाने पड़ेंगे। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर इसके बारे में आपका अभी भी कोई भी सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करें, और अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।